नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel पर स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम हरियाणा की जो सेकंड राउंड है उसका 16 तारीख को रिजल्ट आना था, लेकिन किसी परिस्थितियों की वजह से या फिर किसी रुकावट या फिर सॉफ्टवेयर जनरेट नहीं होने पाने की वजह से दोस्तों लेट हो गया है। तो आप थोड़ा सा धैर्य रखें, कोऑपरेट करें, जल्दी ही आपकी सेकंड राउंड की अलॉटमेंट लिस्ट जारी कर दी जाएगी। इसके साथ ही स्टूडेंट मैं आपको बता देता हूं कि सेकंड राउंड की एक्सपेक्टेड Cutoff रहने की क्या संभावना है। स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते हो, हरियाणा की फ़ीस में 10 लाख रुपए बढ़ने के कारण बहुत बड़ा इश्यू रहा है, इस बार समस्या रही है इस काउंसलिंग में। तो इस बार Cutoff थोड़े कम होने के चांस हैं। कुछ स्टूडेंट ने फर्स्ट राउंड लेने के बाद दोस्तों सेकंड राउंड में ऑल इंडिया कोटा से रजिस्ट्रेशन करा के ऑल इंडिया की सीट ले ली है, जिससे कि काफ़ी स्टूडेंट हरियाणा के इधर से मूव होके उधर जा चुके हैं। तो आपको दोस्तों Cutoff जो कम रहेगी, एक एक्सपेक्टेड Cutoff निकाली हमारी टीम ने, तो मैं आपको बताता हूं, जिससे कि आपको काफ़ी सहूलियत मिले और आपको एक आइडिया लग जाए कि आप इस रैंक के अंदर आ रहे हो या नहीं आ रहे हो, जिससे कि आपको दोस्तों तो सबसे पहले मैं यूआर कैटेगरी की बात करता हूं। स्टूडेंट, यूआर कैटेगरी की अगर आप एक्सपेक्टेशन Cutoff की बात करें तो जिन स्टूडेंटों के 608 से लेके और 603 के बीच नंबर है, उन स्टूडेंटों को कहीं ना कहीं सीट मिलने के चांसेज हैं। इसके अलावा स्टूडेंट अपन ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करते हैं तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में जिन स्टूडेंटों के 600 नंबर से लेके पाँच सौ तिरानवे के बीच में नंबर हैं, उन स्टूडेंटों को कहीं ना कहीं सीट मिलने के चांस हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स अपन बात करते हैं ओबीसी, अगर दो कैटेगरियों में बांटा गया है, ओबीसी ए की बात करें तो स्टूडेंट कहीं ना कहीं पाँच सौ बहत्तर नंबर से लेके अगर आपके पाँच सौ पैंसठ के बीच में नंबर हैं तो आपको सीट मिलने के चांसेज हैं। इसके अलावा स्टूडेंट अपन बात करते हैं ओबीसी कैटेगरी जिसको बी नाम दिया गया है उसके, जिसमें पाँच सौ अट्ठानवे नंबर से लेके और पाँच सौ बानवे नंबर तक जिन स्टूडेंटों के नंबर हैं उनको कहीं ना कहीं सीट मिलने के चांसेज हैं। इसके अलावा अपन एससी कैटेगरी की बात करते हैं दोस्तों, एससी में 525 से लेके जिन स्टूडेंटों के 535 के बीच में नंबर हैं उनको कहीं ना कहीं सीट मिलने के चांसेज हैं। ये दोस्तों एक एक्सपेक्टेड Cutoff थी। एक्चुअली राजस्थान की Cutoff फिर भी मैंने सेकंड राउंड में कम बताई है। अभी मैं राजस्थान का जयपुर का रहने वाला हूँ। जयपुर की राजस्थान की Cutoff दोस्तों बहुत आई गई है। एक बार मैं आपके लिए बता देता हूँ जिससे आपकी नॉलेज कहीं ना कहीं इंक्रीज हो। अगर यूआर कैटेगरी की बात करें ऑफलाइन की तो दोस्तों 618 नंबर पे मिली है। इसके अलावा अपन ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो स्टूडेंट 614 नंबर पे मिली है। इस और अपन ओबीसी की बात करते हैं तो दोस्तों 611 नंबर गई है। और इसके अलावा एससी कैटेगरी की बात करते हैं स्टूडेंट तो 500, अब इसका मुझे कंफर्म आइडिया नहीं है, 500 प्लस गई है शायद, कुछ 508 है समथिंग। और इसके अलावा दोस्तों वो भी राजस्थान में एक एससी कैटेगरी होती है शेड्यूल कास्ट, और एक होती है एसटी शेड्यूल ट्रिप्ट, कुछ ऐसा नाम से होता है, उसकी गई है चार सौ अट्ठासी नंबर। तो आप देख सकते हो राजस्थान की Cutoff भी काफ़ी हाई गई है। तो हरियाणा का फीस का इशू नहीं होता तो इसकी भी Cutoff ज़्यादा जाती।
लेकिन स्टूडेंट्स, मैं आपके लिए एक बात और शेयर करना चाहता हूँ। मैं भी आप ही की तरह लास्ट ईयर काउंसलिंग से इसी दौर से निकला। मेरे भी इतने अच्छे नंबर नहीं थे कि मैं गवर्नमेंट सीट उठा सकूँ। तो जिन स्टूडेंटों का बजट ज़्यादा अच्छा नहीं है और वो स्टूडेंट डॉक्टर बनना चाहते हैं और उनका सपना है, तो मैं आपको, अगर आपको लग रहा है कि अपन इतनी फ़ीस अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, तो दोस्तों मैं लास्ट ईयर कजाकिस्तान MBBS करने गया था। अगर आप जाना चाहते हो वहाँ, आपका अप्रोक्स मैं बता देता हूँ, तेईस से चौबीस लाख रुपए में आपकी MBBS कंप्लीट करके आप वापस आ जाओगे। दोस्तों मैं भी कजाकिस्तान से ही MBBS कर रहा हूँ और सेकंड ईयर का स्टूडेंट हूँ। इसमें आपका तेईस चौबीस लाख रुपए में दोस्तों वीज़ा, पासपोर्ट, पाँच साल की फ़ीस, आना जाना, हॉस्टल, फूड, सब कुछ इसी में आ जाएगा। तो आपको इतना ज़्यादा बजट है नहीं, क्योंकि इंडिया की तो गवर्नमेंट कॉलेज की हरियाणा की दस लाख रुपए फ़ीस है। और इसके अलावा स्टूडेंट पहले बाहर स्टूडेंट इसलिए नहीं जाते थे कि उनको एमसीआई का एग्ज़ाम देना पड़ता था। अब वो एग्ज़ाम नेक्स्ट नाम से कर दिया। अब आप सबको देना, चाहे आप इंडिया के हो चाहे बाहर से करो या कहीं से भी करो, जिस स्टूडेंट के सात सौ बीस में से सात सौ बीस नंबर आए उसको भी वो एग्ज़ाम देना है। तो अगर आप आउट ऑफ इंडिया जाना चाहते हो तो दोस्तों ये मेरा नंबर है, इस नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। हरियाणा के काफ़ी बच्चों का seven three five seven two two one two two four. दोस्तों आपका जैसे आप ये वीडियो देख रहे हो, ऐसे कई स्टूडेंट मेरी वीडियो देख रहे हैं, तो रोहतक, रेवाड़ी ऐसे कई ज़िले हैं जिनका एडमिशन हो चुका है और वो स्टूडेंट जाने की तैयारी में। तो और इसके रिगार्डिंग, काउंसलिंग के रिगार्डिंग आपके मन में कोई समस्या है तो आप इस नंबर पर मैसेज कर दीजिएगा। इसके अलावा मैंने हरियाणा के बच्चों के एक अलग ग्रुप बना रखा है, अगर आप उस ग्रुप का हिस्सा बनना चाहते हैं व्हाट्सएप पे तो इस मैसेज पे हेलो हरियाणा और आपके नंबर लिख के सेंड कर दें, मैं आपको उस ग्रुप की लिंक सेंड कर दूंगा। तो दोस्तों रिजल्ट का भी वेट कीजिए, हो सकता है अभी आज या कल में आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। आपको अधिक घबराने की आवश्यकता नहीं है, गवर्नमेंट का काम है, गवर्नमेंट और ये जो अपने लेवल पर इसको हैंडल करेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।